CCN news में आज बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं uttarakhand बोर्ड की इंटर परीक्षा में जिसने bageshwar में टॉप किया है, ऐसी कांडा के कुनेड़ा गांव की रहने वाली प्रिया पांडे। हम उनसे बातचीत करेंगे और उनके आगे की क्या रणनीति है, कितनी बड़ी सफलता उनके लिए है और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है क्योंकि हाई स्कूल में भी उन्होंने टॉप किया हुआ था। सरकारी राजकीय इंटर कॉलेज कांडा से उन्होंने पढ़ा है और ये एक बड़ी उपलब्धि है, खासकर जब पब्लिक स्कूलों का बोलबाला हो, ऐसी स्थिति में उन्होंने सरकारी इंटर कॉलेज से पढ़ा है। प्रिया, पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
धन्यवाद सर।
प्रिया, मैं ये जानना चाह रहा था, ये जो आपको उपलब्धि मिली है, आपने जिला टॉप किया है और उससे पूर्व में भी आप हाई स्कूल में भी टॉप थी, तो कितनी बड़ी उपलब्धि आपके लिए है?
बहुत हर्ष का विषय है। इतने एक साल दो साल इतनी मेहनत के बाद आज मुझे ये अचीवमेंट मिली है, तो ऑब्वियसली बहुत खुश हूँ मैं। स्पेशली मेरी मम्मी के चेहरे पे वो खुशी <laughs> देख सकते हो, और इसके अलावा मेरी पूरी फैमिली भी खुश है।
हम्म।
सारे टीचर्स ने भी काफ़ी सपोर्ट किया है, तो आज उन्हीं के बदौलत मैं मेरे को ये स्थान मिला है डिस्ट्रिक्ट में फ़र्स्ट आने का, तो I am very thankful to all of you.
जी जी। अच्छा, ये ये बताएं कि अपने बारे में थोड़ा सा बताएं। आप बहुत कांडा के दूरस्थ गांव की रहने वाली हैं और अपने बारे में थोड़ा सा बताएं कि अपनी पृष्ठभूमि किस तरह की है, परिवार में और कौन कौन लोग हैं और कौन कौन लोग आपको सपोर्ट करते हैं।
सर मेरा गांव कांडा में एक गांव है कुनेड़ा, वहाँ से मैं बिलोंग करती हूँ।
हम्म।
मेरे घर में मेरी मम्मी है, पापा हैं, दादा हैं, बड़ा भाई है, अम्मा और दादाजी हैं।
हम्म।
पापा और बड़ा भाई बाहर रहते हैं, वो चंडीगढ़ में रहते हैं और मैं यहाँ मम्मी, दादी और दादाजी के साथ रहती हूँ। सभी ने बहुत सपोर्ट किया है क्योंकि घर वालों की तरफ से कभी मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं महसूस होने दी उन्होंने। हर हमेशा जो भी मैंने चाहा वो मुझे मिल ही जाता था, मिल अभी भी जाता ही है। तो सभी का काफ़ी सपोर्ट रहा है, सभी का सभी ने काफ़ी हेल्प की है और आज यहाँ पे मैं हूँ वो भी सिर्फ उन्हीं लोगों की वजह से हूँ।
हम्म।
तो मैं सभी लोगों को थैंकफुल भी हूँ और सारे टीचर्स को भी थैंकफुल हूँ। यस सर।
हाँ, तो प्रिया, अब बताएं कि आपको अच्छी उपलब्धि मिली हुई है, तो अब आगे की क्या राह है और आप किस दिशा में आप जाना चाहती हैं और क्या आगे को बनना चाहती हैं?
सर फ़िलहाल तो मेरा एम है अभी कि मैं इंजीनियर फील्ड को ज्वाइन करूँ, तो उसी को फॉलो करूँगी अभी फ़िलहाल।
हम्म। जी जी, बड़ी उपलब्धि मिली है आपको, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है सर, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी का विषय है।
जी जी। और उसमें कांडा
हमारी बेटी एक गांव से रह के एक ज़िले का नाम रोशन किया, इससे ज़्यादा उपलब्धि क्या हो सकती है। और हमारी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी भी नहीं है कि चाहे हम बाहर पढ़ाएं बच्चों को या नहीं पढ़ाएं। <clears throat> अपनी मेहनत से बिना कोचिंग लिए वह अपने पाँव में <clears throat> सफलता की ओर मुड़ी है, बहुत हर्ष का विषय हो रहा है।
कितनी मेहनत करती है, कितनी रात रात में ही पढ़ती है ये?
रात भर पढ़ती थी, परीक्षाओं के दिनों में विशेषतर खाली दिनों पे तो ज़्यादा वो नहीं पढ़ती थी परीक्षाओं के विशेष दिनों में रात भर पढ़ती थी।
हम्म। हम्म। जी जी। अब ये कह रही है कि मैं इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जाना चाहती हूँ, इंजीनियर बनना चाहती हूँ।
हाँ। हाँ।
कितना आप सपोर्ट कर रहे हैं, कितनी आगे को इसको मेहनत करनी पड़ेगी?
हाँ। हाँ मेहनत बहुत करनी पड़ेगी अभी। हल्की फुल्की कोचिंग ले रही है अब पता नहीं क्या होता है अभी। मेहनत रही है घर से कोचिंग ले रही है अभी।
घर से ही कोचिंग ले रही है अभी ना? हम्म और बहुत सारे बच्चे तो बाहर महानगरों में पढ़ने चले जाते हैं, लेकिन अब आपकी आर्थिक स्थिति
हाँ। आर्थिक स्थिति ऐसी होने ठीक नहीं होने के कारण वो घर से ही कोचिंग कर रही है अभी।
ठीक नहीं होने के कारण। जी जी। चलो ठीक है, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ और बच्ची को सफलता मिले इसके लिए शुभकामनाएँ।
अगर हाँ। हाँ आगे सफलता मिले वही हमें गर्व का विषय है हमें।
ठीक है।
आगे सफल हो अपने मार्ग में वही हमारे लिए खुशी है।
हम्म।
हाँ।
तो प्रिया के बारे में बता दें कि हाई स्कूल बोर्ड परीक्षा में भी इन्होंने 97 से भी ऊपर अंक हासिल किए थे। और अब मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि प्रिया, आपने जब जनरली कई बच्चे ऐसे होते हैं कि पब्लिक स्कूलों की तरफ ज़्यादा रुख करते हैं, जो अच्छे पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, लेकिन आपने राजकीय इंटर कॉलेज कांडा में अपना एडमिशन करवाया, ऐसा क्यों ऐसा क्यों विचार क्यों आया दिमाग में?
बेसिकली फ़र्स्ट रीज़न तो ये था कि मैंने जो टेंथ था वो हिंदी मीडियम से किया हुआ था और यहाँ हिंदी मीडियम के लिए और स्कूल तो अवेलेबल है नहीं फ़िलहाल एफ़ डी एल और कंट्री वाइड ही है और इसके अलावा
फिर बाहर जाना पड़ता कमरा लेना पड़ता है।
हम्म।
जी जी आई सी है, बट जी जी आई सी में ये है कि मैथमेटिक्स नहीं है। तो अब मैंने घर ही से करना ठीक समझा क्योंकि देखो हम बाहर जाते हैं तो वहाँ कमरा, खाना, रहना पीना सब चीज़ के लिए खुद ही का टाइम ही वेस्ट होता है, जबकि घर में पढ़ने के लिए ज़्यादा टाइम मिलता है, इसीलिए मैंने यहाँ से ज्वाइन करना ठीक समझा।
हम्म।
फिर मैं मैंने जी आई सी कांडा में एडमिशन लिया तो इलेवेंथ में तो मेरा कुछ अच्छा रहा नहीं वहाँ प्रदर्शन, क्योंकि हाँ बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तुम डिस्ट्रैक्ट भी होते हो, तो इलेवेंथ में मैं कुछ अच्छी नहीं रही। यहाँ पे ट्वेल्थ में ऐसा हुआ कि हाफ ईयरली में भी मेरे मेरी फ्रेंड से कम नंबर थे, तो मेरे को हुआ कि मेरे टेंथ में इतने थे तो अभी ट्वेल्थ में नहीं आएंगे तो फिर बहुत दिक्कतें होंगी। तो मैंने फिर फिर जाके मैंने बहुत मेहनत करना शुरू कर दी थी हाफ ईयरली के बाद से।
हम्म।
यूट्यूब ने भी मेरी काफ़ी मदद की और टीचर सपोर्ट भी काफ़ी रहा। टेंथ तक मैं विवेकानंद में पढ़ती थी तो वहाँ के टीचर तो कभी-कभी मिल मिलते थे तो हर बार यही बोलते थे कि कितनी मेहनत चल रही है, क्या चल रहा है, और उन्होंने तो हमेशा अपना सपोर्ट दिया है।
हम्म।
मैं तो उन, उनको हमेशा थैंकफुल थैंकफुल रहूँगी। और जी आई सी कांडा सारे टीचर्स, प्रिंसिपल सर, फिज़िक्स वाले सर, केमिस्ट्री वाले सर, ओवरऑल सारे टीचर, तो वहाँ काफ़ी अच्छे टीचर्स हैं। और ऐसा कुछ नहीं होता है कि सरकारी स्कूलों को लोग बोलते हैं कि वहाँ पढ़ाई नहीं होती, ऐसा नहीं होता है, वैसा नहीं होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आधा तो खुद पे भी डिपेंड करता है कि तुम जिस भी स्कूल में जाओ, जहाँ भी जाओ, खुद की मेहनत ज़्यादा मैटर करती है। और कहीं के टीचर कोई कम नहीं पढ़ाते, सारे टीचर सपोर्टिव हैं वहाँ के।
हाँ
हाँ, वही मैं जानना चाहता कि सरकारी स्कूलों की जो छवि लोगों ने बना दी है, तो आप उस छवि से इत्तेफाक रखती हैं?
हम्म।
आपको लगता है कि जो छवि बनी हुई है वो इसका मतलब आप मानती हैं कि गलत है?
हाँ बिल्कुल गलत है सर। आप आके वहाँ के बच्चों से पूछिएगा, वहाँ लगभग सारी क्लासें चलती हैं, आर्ट्स में भी और साइंस में तो डेली चलती हैं। वहाँ का फिज़िक्स वाले सर ने तो कोर्स भी कंप्लीट करा दिया था लगभग हमारे पेपरों के एक दो महीने पहले, और हमेशा सपोर्ट भी करते रहते हैं कि बेटा पढ़ो, आगे बढ़ो, मतलब ऐसा कभी टीचर्स की तरफ से नेगलेक्ट नहीं हुई मैं।
जी जी।
हाँ।
अच्छा, अब काफ़ी सारे बच्चे जो इंटर क्वालिफाई कर गए हैं, पास आउट हो गए हैं, वो बहुत सारे बच्चे बड़े शहरों में जाके कोचिंग कर रहे हैं आगे की राह के लिए, कोई प्रशासनिक सेवा में, कोई इंजीनियरिंग फील्ड में जाना चाहता है, तो आप भी इंजीनियरिंग फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप घर से ही कोचिंग ले रही हैं या फिर बाहर जाके कोचिंग ले रही हैं?
हम्म। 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 अभी मैं घर से ही ले रही हूँ। मेरी फाइनेंस फाइनेंशियल में इतनी स्ट्रांग नहीं हूँ कि बाहर जाके मैं पढ़ूँ, क्योंकि ऑनलाइन सोर्सेज भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, लाइक इस फिज़िक्स वाला और मतलब सभी कुछ, सब बहुत अच्छे हैं।
हम्म। जी जी जी।
तो हाँ, घर बैठे बैठे भी ये होना चाहिए कि पढ़ने पे ध्यान होना चाहिए तो हो ही जाता है।
जी जी जी। तो ये प्रिया की थोड़ी सी आर्थिक स्थिति थोड़ी उनकी ख़राब होने की वजह से वो बाहर जाकर कोचिंग लेना लेने में सक्षम नहीं है, तो इसलिए वो घर से ही अपना ऑनलाइन कोचिंग लेके अपना करियर बनाना चाह रही हैं।
हम्म।
प्रिया, आपको लगता है कि जिस तरह से bageshwar ज़िले में या कांडा में कोई अच्छे इंस्टीट्यूट नहीं है, तो आपको लगता है कि इस क्षेत्र में सरकारों को ध्यान देना चाहिए और अच्छे इंस्टीट्यूट हमारे ज़िले में होने चाहिए ताकि लोगों को, बच्चों को बाहर न जाना पड़े, खासकर वो तब जब जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है?
हम्म। हाँ बिल्कुल, ये तो हर कोई चाहेगा जिनकी जो फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं है, तो मेरा भी यही मानना है कि होना तो चाहिए था। बट ये होता है कि बाहर की कोचिंग्स भी होती हैं तो बहुत महंगी महंगी होती हैं। लाइक इस कोटा ही देख लो, बहुत महंगा, एक एक डेढ़ डेढ़ लाख फीस होती है। तो अभी जो बना हुआ है ऑनलाइन सोर्सेज बहुत सस्ते में हैं और काफ़ी अच्छा मटेरियल भी है उनके पास, तो उनको पढ़ के भी हो सकता है।
हम्म।
तो इसी होप में मैं भी पढ़ रही हूँ।
जी, अभी आप काय की तैयारी कर रही हैं?
हाँ। मैं जेई मेंस की।
नहीं, मेंस की। कब होनी है इसकी तैयार, इसके एग्ज़ाम कब होने हैं?
हाँ। इसके एग्ज़ाम होंगे नेक्स्ट ईयर में, जनवरी में, और सेकंड अटेम्प्ट अप्रैल अराउंड।
जी जी। जी जी जी।
हाँ।
और प्रिया बहुत एक मेधावी छात्रा होने के साथ साथ मैं इसके बारे में बता दूं कि ये आर्ट में, ऐपण में, इसमें बहुत अच्छी एक रुचि रखती हैं। तो प्रिया बताएं कि आर्ट में आप क्या क्या कर लेती हैं?
सिंपल, पहले तो मैं दिल्लियों में ऐपण वैपण वो करती हूँ मैं।
ऐपण वाला अल्पना में ज़्यादा।
हाँ, अल्पना में ज़्यादा इंटरेस्ट है। उसके अलावा मेहंदी लगाना या पेंटिंग करना, पेंटिंग तो बीच में टाइम ना होने की वजह से मैंने तो बीच में छोड़ ही दिया था।
हम्म हम्म हम्म।
अभी भी नहीं है बट हाँ मैं नाइन्थ पे थी और टेंथ के टाइम पे मैंने उसके बाद तो ब्रश नहीं चलाया बट हाँ मुझे शौक़ है पेंटिंग का भी। हम्म।
जी प्रिया बताएँ कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो ग्रामीण क्षेत्र से परिवेश से आते हैं और आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, तैयारी करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन थोड़ा सा आगे जाके वो निराश हो जाते हैं कि उनको वो सफलता नहीं मिल पाती जो मेहनत आपने की है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे बच्चों से आप क्या कहना चाहेंगे? क्या ऐसा आपका आप, आपके पास जो मेथड है पढ़ाई का?
सर मेथड तो कुछ नहीं, जो यूके बोर्ड के पेपर होते हैं वो बेसिकली क्या होता है कि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो अगर हाँ आप थोड़ा सा उन पे भी ध्यान देते हो और रोज़ पढ़ते हो तो आ, कोई रीज़न नहीं बनता कि आपको सफलता ना मिले। मेहनत करने से सब कुछ पॉसिबल है।
जी। तो प्रिया का यही स्पष्ट मानना है कि हार्ड वर्क करें और पुरानी चीज़ों को, पुराने क्वेश्चन पेपर भी आप रिवीजन करें, उसमें रिपीट करें, उनको सॉल्व करते रहें तो सफलता निश्चित मिल सकती है। थैंक यू प्रिया, आपने हमसे बातचीत की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir, thank you so much.
जी। आप थी हमारे साथ प्रिया पांडे, जिन्होंने इंटर बोर्ड परीक्षा में bageshwar जिला टॉप किया है और वो इंजीनियरिंग की फील्ड में जाना चाहती हैं और हम उनको शुभकामनाएं देते हैं कि जल्दी वो इस फील्ड में भी सफलता हासिल करें और bageshwar का नाम रोशन करें। CCN NEWS के लिए कुनेड़ा गांव से मैं सुरेश पांडे।